गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों आज हम इंदी व्याकरन के पाठ दो वर्ण विचार का अधियन करेंगे इससे पहले हम भासा और व्याकरन पाठ पढ़ चुके हैं और आप सभी को वह समझ में आया होगा और आपने उसकी प्रशन उत्तर एवं अनिक रहकारिय कर लिया होगा आईए आज हम व्याकरन की प्रथम विभाग वर्ण विचार के बारे में जानते हैं इसके अंदर हम पढ़ेंगे वर्ण वर्ण माला स्वर जवं बिंजन तो हम पहले जानते हैं वर्ण क्या है वर्ण किसे कहते हैं बासा की सबसे चोटी इकाई वर्ण है बासा की सबसे चोटी इकाई वर्ण है जब हम मुक से कोई सब्द बोलते हैं तो वह अनिक छोटी छोटी दुनियों के मिलने से बनता है जैसे बालू बा दन आ दन ला दन उ इन बा आ ला उ इन छोटी छोटी दुनियों से मिलके क्या सब्द बना बालू और हम कहेंगे बालू आ रहा है बालू जा रहा है तो इसमें दो तिन जो सब्द हैं ये चोटे चोटे वर्णों से मिलकर बने हैं इन दुनियों को ही वर्ण कहते हैं जो ये चोटे चोटे दुनी है इने वर्ण कहते हैं अताहा हम परिवाशा बनाएंगे वरन की बासा की वह सबसे छोटी दूनी जित के पुनह टुकड़े ना हो सके वरन कहलाती है बासा की वह सबसे छोटी दूनी बासा में जब हम दोनी दोनी का परियोग करते हैं और उस दोनी सबसे छोटी दोनी का जो लिखित रूप है वही क्या है वरन कहलाता है वरन कहलाती है उसके पुना टुकड़े बासा है बासा में एक-एक वाक्य होते हैं में एक-एक लाइन बोलते हैं वाक्य के अंदर क्या होते हैं सब्द होते हैं ठीक है और सब्द में वर्ण होते हैं स्वर होगा बिंजन होगा और उस वर्ण के टुकड़े नहीं हो सकते हैं ठीक है जैसे में घर बनाते हैं घर में दिवार बनती है न दिवार किसे मिलके बनी है इंट से सिमेंट से बजरी से आदीन सभी से मिलके दीवर बन तो दीवार से हमने एक एक दीवार की सबसे चोटी इकाई क्या है इंट ठीक है एक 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 इंट से मिलके बहुत बड़ी बड़ी दीवारें बनती है तो अब हम कहेंगे दीवार के सबसे चोटी इकाई है यदि हम उसे तोड़ देंगे तो इंट का टुकड़ा होगा इंट नहीं होगी क्या होगा इंट का टुकड़ा ऐसी बासा की सबसे छोटी एकाई क्या कहलाती है वरन कहलाती है आईए अब हम जाने वरन माला वरन माला क्या होती है जिस परकार आपने माला देखी है फूल माला होती है तो बहुत ही सुन्दर तरीके से सजाई हुए होती है तो आई हम जानते हैं विद्धानों ने हमारी हिंदी की वर्ण माला है हिंदी वाशा की वक किस परकार सजाई है तो यह स्वर एवं ब्यंजन आदिसे सजार कियें तो स्वरों की संक्या है ग्यारा एवं ब्यंजन की संक्या है तेंटीस ठीक है? स्वर क्या क्या होते हैं? आपने पड़े हुएं आ से लेकर आउ तक आ से लेकर आउ तक यह ग्यारा स्वर होते हैं और का से लेकर आ तक यह क्या है? ब्यंजन है इनमें कावर्ग, चावर्ग, तावर्ग, तावर्ग, पावर्ग अरवर्ग में अपने पाँच-पाँच ब्यंजन होते हैं और यह सुरू के का से लेकर मा तक काखा गागा, गाँ, चाचा जाजा, यह टाठा डाडा अना, ताथा दादा ना, पाफा बाबा, मा यह पाँच वर्ग हैं और यह पच्चिस वर्ग क्या कहलाते हैं, कौन से ब्यंजन हैं यह, इस पर्ग से ब्यंजन, क्या ब्यंजन हैं, इस पर्ग से ब्यंजन अगला है, या, र, ल, व, ये चार वर्ग, अन्तस्त, ब्यंजन कहलाते हैं, आगे, श, श, स, ह, यह चार उश्म ब्यंजन कहलाते हैं, तो यह हमारे ग्यारस वर्ग एवं तेतित ब्यंजन हैं, अब वर्ण माला क्या है वर्णों की करम बद्द सारणी को वर्ण माला कहते है यह आप से पूछा गया है वर्ण माला क्या है तो वर्णों की करम बद्द सारणी को वर्ण माला कहते है तो यहाँ पर हमें संदे हो जाता कई बार हम कहते हैं वर्णों के समू को वर्णमाला कहते हैं यह गलत है वर्णों का सार्थक समू सब्द कहल लाता है जबकि वर्णमाला क्या होती है वर्णों की करंबद शारनी जब भी हम वर्णमाला लिखते हैं तो हम पहले छोटा आ पिर बढ़ा हर छोटे को क्या करते हैं और फिर आगे 11 वल लिखेंगे फिर हम का खा गा गा हर वर्ण का अपना एक निश्चित इस्तान है हम इसे आगे या पीछे नहीं कर सकते हैं अगर हम आगे पीछे करेंगे तो वर्ण वाला खराब हो जाएगी हम में हमारे पास अल्फा बेट ने है ए टू जड तो सबसे पहले ए यह आता है सबसे लास्त में जड यह आता है हम जड से सुरू नहीं कर सकते हैं उसी प्रकार इसलिए का है वर्णों की करम बद्ध सारणी एक सारणी बनी हुए न है टाइम टेवल बना हुए कब कौन सा माला कहते हैं अब आपने पड़ा होगा है इन में कुछ और वर्ण होते हैं अन्य वर्ण इनके अत्रिक्त हिंदी वर्ण माला में कुछ अन्य वर्ण होते हैं जिनने क्या कहते हैं अयोग वा अयोग वा अयोग वा अयोग वा अयोग वा अयोग अर्था नहीं है योग मतलब जुड़ा हुआ जो वर्ण ना ही स्वरों में जुड़े हैं ना ही बेंजनों में जुड़े हैं उन्हें क्या कहते हैं अयोगवा अब जैसे अंग अंग तथा अह या तीन वर्ण क्या होते हैं अयोगवा से अंग अनुश्वार दूशरा अनुनासिक तीसरा विशर्ग यह इ लगती हैं इनकी क्या लगती हैं मात्रा हैं और यह मात्रा किस्प के साथ लगी है आवरण के साथ अन्य विक्सित धोनिया हिंदी की विक्सित धोनिया डा और धा यह बेंजन में भी आते हैं परन्तु यहां नुक्ता चिन के साथ यह परियोग किये गए हैं संयोक तो बेंजन ख्षा त्र ग्या एवं स्रा इचार ख्षा का और शा मौरधन्य शा के संयोक से ख्षा बना ता एवं रा के संयोक से त्रा बना अज्जा और यां के संयोक से ग्यां बना और शा तालब बिशा और रा के संयोक से स्रा बना तो यह क्या है संयोक्त बेंजन है ठीक है आज हमने यहां तक जाना आईए हम इन से सम्बंदित कुछ प्रशन देखते हैं वर्न किशे कहते हैं वर्न किशे कहते हैं तो आपने जाना अभी हमने पढ़ा था क्या है भासा की वह सबसे चोटी दोनी जिसके टुगडे ना हो सके वर्न कहलाती है यप परिवाशा हो गई जैसे ही आप उधारन में कुछ वर्नों लिख सकते हैं ठीक है अगला हमारा प्रशन है वर्न माला से आप क्या समझते हैं अर्थात वर्न माला किसे कहते हैं उधारन भी लिखना है तो हम वर्ण माला हमारी यहां से इस्टार्डवी तो हम पहले तो परिवाशा लिखेंगे वर्णों की करम बद्द शारणी को वर्ण माला कहते हैं इन्दी वर्ण माला में ग्यारा स्वर एवं तेतिस बिंजन होते हैं जो निम्न प्रकार से हैं यह पूरी वर्ण माला आप बनाएंगे ठीक है तो आसा आपको यहां समझ आया होगा तो आप यह दो प्रेशन करेंगे धन्यवाद